नमस्कार दोस्तों, मैं जया प्रकाश लाइच आपका आधिक स्वाइद करता हूँ आज का मारा क्यूशन है, प्रूज़ एट, सिद्ध कीजिए कि Δ1 upon fx is equal to minus Δ2 upon fx upon fx into f of x plus 1 हम अगर राइट अट साइड में देखे तो हम यह fx दे रखा है, f of x plus 1 दे रखा है यानि functions की value है वो एक x पे दरख्या है और एक x प्लस 1 पे दरख्या है तो इन दोनों point के बीच में दो difference है वो h कलाता है तो हमारा h होता है वो गया x प्लस 1 माइनस x इसे solve करें तो x की value हैगी 1 h की value हैगी 1 तो इस question में हमें h की value 1 लेने पढ़ेगी यहाँ कहीं given नहीं है h equals to 1 है लेकिन हमें answer से हिसाब लगाना पड़ेगा कि इस question में h की value 1 है तो start करते है solution हमारा right hand side में है delta of fx तो इससे start करते है we know that हम जानते हैं कि delta of fx is equals to f of x plus h x plus h h की value 1 है तो f of x plus 1 minus f of x यह यह कहें कि इस point पे जो function के height है और इस point पे जो function के height है इनका जो difference होता है वो ही delta fx कहलाता है equation number one left hand side से start करते है हमारी left hand side है delta of one upon fx जब गभी भी हम delta निकालते हैं किसी function का तो x को x plus h से replace करते है तो मैंने x को x plus 1 से replace किया क्योंकि यहां पे h equals to 1 है minus one upon fx जो function होता है उसको खुद को गटाते है LCM लेने पर f of x plus 1 into fx यहां पे अगर LCM लेंगे तो हुझाएगा fx minus f of x plus 1 अगर हमें equation one का use लेना है तो मुझे minus common लेना पड़ेगा तो अगर मैं minus common लेता हूँ तो मुझे मिलेगा f of x plus 1 minus f of x upon में f of x plus 1 into fx अगर a minus b है और उससे आप minus common ले रहे हो तो उसे लिख सकते हो b minus a तो उसी प्रकार अगर f of x minus f of x plus 1 है उसमें से minus को में ले रहे हैं तो उसे लिख सकते है f of x plus 1 यह वाले पहले लिखा इसे मैंने बाद में लिखा इसका मांस हमें connection में लिख सकता हूँ delta of f x हर में कोई change नहीं हुआ as it is लिख देंगे denominator में कोई change नहीं है यही हमें प्रूफ करना था तो हम left hand side लेके चले right hand side लिया है hence proved